ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या खाक मज़ा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। जी हाँ दोस्तों, यदि आपके अंदर जुनून है, जज्बा है, जीतने का यदि जुनून पैदा है तो आप किसी भी मंजिल को आसानी से आप प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आपके पास जज्बा नहीं है, जुनून नहीं है, तो आप किसी भी छोटी छोटी मंजिल को भी पा नहीं सकते हैं, यानी पाने में आपको कठिनाई होगी। ऐसा नहीं कि पा नहीं सकते लेकिन कठिनाई होगी। तो अपने अंदर आप जुनून पैदा कीजिए। आपको यदि सिलेक्शन लेना है टीजीटी और पीजीटी में, तो अपने अंदर वो कॉन्फिडेंस लाइए, वो जुनून पैदा कीजिए कि नहीं मैं ही करूँगा और ये मेरे लिए ही बना है। ऐसा कैसे होगा? ऐसा होगा जब आप प्रैक्टिस करेंगे, खूब ज़्यादा कॉन्सेप्ट लगाएंगे, अधिक अधिक से अधिक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तभी वो जज्बा आपके अंदर आएगा, वो कॉन्फिडेंस आपके अंदर आएगा। तो वो कॉन्फिडेंस लाने के लिए मैं आपके साथ उपस्थित हूँ और मैं बात कर रहा हूँ इसमें टीजीटी और पीजीटी के लिए इतिहास की प्रैक्टिस सेट की। आज हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर पाँचवा है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल universe classes में। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन को। और टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन है, इसमें आप कितना क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं आप ज़रूर बताइएगा। यदि आपका कोई डाउट है कॉम्बिनेशन को लेकर के लेकर के तो डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो मिलेगा, उसको आप देख सकते हैं। यदि फिर भी आपका कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करिए, हम उस पर एक सेपरेट वीडियो फिर से बनाएंगे। चलिए देखते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन को। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से सत्य कथन को चुनिए। बुद्ध और महावीर दोनों ही परमात्मा के अस्तित्व में विश्वास करते थे। बुद्ध और महावीर दोनों ही आत्मा के अस्तित्व में विश्वास करते थे, या फिर बुद्ध और महावीर दोनों ही पूजा अर्चना के पक्षधर थे, या फिर डी बुद्ध और महावीर दोनों ही कर्मवाद के समर्थक थे। तो इसका बताना है कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो बुद्ध और महावीर दोनों ही कर्मवाद के समर्थक थे, डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। आपको पता होगा कि बुद्ध एवं महावीर दोनों जो है कर्मवाद के समर्थक थे। उनका मानना था कि मनुष्य के भावी जन्मों पर, यानी कि उसके सत्कर्मों तथा दुष्कर्मों का प्रभाव पड़ता है तथा निर्वाण प्राप्ति इन्हीं कर्मों पर निर्भर करती है, यानी कि जो आप कर्म करेंगे उसी से आपको मोक्ष मिलने की आ, उन्होंने वकालत की है। चलिए इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। जहां क्वेश्चन की आवश्यकता होगी वहां व्याख्या की जाएगी। आप पेन और कागज़ जरूर लेके बैठे जिससे कि आप नोट कर सकें। हड़प्पा सभ्यता की पहली खगोलीय पर्यवेक्षणशाला निम्नलिखित में से किस प्राचीन भारतीय स्थल पर पाई गई है? चन्हुदड़ो, रोपण, दायमाबाद या फिर धौलावीरा। तो गुजरात के कच्छ जिले में स्थित धौलावीरा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। ये कहाँ पे है? गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, कभी कभी पूछ लेता है वनडे एग्जाम में। तो ये गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है और हड़प्पा सभ्यता का दूसरा सबसे बड़ा नगर है। इसकी खोज वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में, यानी कि उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में इसकी खोज किसने की थी? तो इसकी खोज की थी जेपी जोशी ने की थी। यहाँ से स्टेडियम, विशाल जलाशय तथा खगोलीय पर्यवेक्षणशाला के प्रमाण मिले हैं। तो इसका आंसर नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने कश्मीर में शालीमार बाग की नींव रखी थी? बाबर, अकबर, जहांगीर या फिर शाहजहां ने? तो इसमें से जो है शालीमार मस्जिद की जो नींव रखी थी वो रखी थी आपके जहांगीर ने। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और जहांगीर ने कश्मीर में अनेक बाग लगवाए हैं जिनमें शालीमार बाग बहुत प्रसिद्ध है। जहांगीर ने लाहौर में भी शालीमार बाग की नींव रखी है जिसे शाहजहां ने पूर्ण करवाया था। तभी कभी पूछ ले कि जहांगीर ने कश्मीर के साथ साथ और कहाँ पे शालीमार बाग की नींव रखी है, तो वो रखी है लाहौर में। अगला प्रश्न लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पक्ष अशोक के धम्म का एक सैद्धांतिक पक्ष नहीं है? अहिंसा यानी कि मनसा वाचा कर्मणा, व्यवहार में संयम, सभी के साथ समान व्यवहार, या फिर डी पापों से भय। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी पापों से भय। और यही जो है धम्म का एक सैद्धांतिक पक्ष नहीं था अशोक के। और आपको पता होगा कि पापों से भय अशोक के धम्म का सैद्धांतिक पक्ष नहीं था, तो आपको, आपको पता चल गया। अपने दूसरे तथा सातवें स्तंभ लेख में अशोक धम्म की व्याख्या इस प्रकार करता है: धम्म साधुता, कल्याणकारी कार्य करना यानी कि पाप रहित होना, मृदुता, व्यवहार में मधुरता, दया, दान तथा सुचिता। ये उसके उन्होंने सातवें स्तंभ लेख में इसका उल्लेख किया है। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत में चोलों का वास्तविक संस्थापक कौन था? विजयालय, परांतक प्रथम, राजराज प्रथम या फिर राजेंद्र प्रथम। तो ये कौन था ये आपको बताना है। तो नौवीं शताब्दी के मध्य में विजयालय के नेतृत्व में चोल सत्ता का पुनरुत्थान हुआ। विजयालय ने लगभग आठ सौ इकहत्तर ईस्वी तक शासन किया था, यानी कि इसका कौन सा करेक्ट आंसर है? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। अगला प्रश्न है, माउंट आबू के दिलवाड़ा मंदिर का निर्माण किसने कराया था? पाल शासकों ने, चंदेलों ने, सोलंकी ने या फिर राष्ट्रकूटों ने? तो यह करवाया था सोलंकियों ने। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। कुमार देवी किसकी गुप्त किस गुप्त शासक की पत्नी थी? चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, रायगुप्त या फिर चंद्रगुप्त द्वितीय। तो कुमार देवी जो थी वो किसकी पत्नी थी? ये थी गुप्त शासक चंद्रगुप्त प्रथम, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट है। और ये कहाँ की थी? ये लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी के साथ विवाह, यानी कि ये लिच्छवी की राजकुमारी थी और विवाह करने के बाद राज्य को राजनीतिक दृष्टि से सुदृढ़ तथा आर्थिक दृष्टि से समृद्ध बना लिया था, क्योंकि तत्कालीन युग में लिच्छवी काफ़ी संपन्न था। अगला प्रश्न है, मनसब क्या था? कार्यालय, ओहदा, जागीर या फिर सिपाही। तो मनसब क्या था? मनसब एक फारसी भाषा का शब्द है और इसका जो अर्थ होता है वो होता है पद या ओहदा। तो इसके दो भाग थे, एक जात एवं सवार था। जात का तात्पर्य था व्यक्तिगत पद यानी कि सेना से संबंधित था, और तथा सवार का जो तात्पर्य था वो था घुड़सवारों से, यानी कि घुड़सवारों की संख्या। तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये क्या था? एक ओहदा था या फिर इसको पद बोल सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों का पर विचार कीजिए। पार्श्व, निग्रंथ, गोशाला, मखलीपुत्र, आजीवक, आजीवक केशव, केश कंबली यानी कि बौद्ध। उपयुक्त युग्मों में से कौन सा सही है ये आपको बताना है, सही क्या है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, ऑप्शन नंबर बी, एक और दो दोनों सही है।
सूची एक को सूची दो से मिलाना है, ये क्वेश्चन नंबर दस है, यानी कि दसवां प्रश्न है। ये वैदिक पदावली है और ये अर्थ है, तो बताना है कि कौन सा सही है। मुनि, उद्गात्री, यानी कि मुनि का जो मतलब था पावन पुरुष जो निशब्द रहता है, यानी कि मुनि पावन पुरुष जो कि निशब्द रहता है। उद्गात्री क्या था? ये सामवेद का ज्ञाता था। उद्गात्री क्या था? ये सामवेद का ज्ञाता था। और पुरुष क्या था? पुरुष यानी कि आद्य पुरुष, यानी कि ऑप्शन नंबर सी का चार। आर्य आर्यमाण क्या था? विवाह का संरक्षक था, यानी कि ए का दो, बी का तीन, ए का दो, बी का तीन, इसमें भी है, इसमें भी है, ये दोनों तो कट गया। सी का चार, सी का चार ऑप्शन नंबर बी में है और बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक कथन उपनिषदों के विषय में सही नहीं है? बृहदारण्यक एवं छंदों के उपनिषद गद्य में है। कठ उपनिषद प्राचीन उपनिषद है। उपनिषद घोषणा करते हैं कि मोक्ष ज्ञान से संभव है, आस्था से नहीं। और चौथा है, उपनिषद तपश्चर्या के आजीवन को, सॉरी, जीवन को मोक्ष के लिए आवश्यक नहीं मानते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कठ उपनिषद प्राचीन उपनिषद है, ये बिल्कुल गलत है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने कौटिल्य के अर्थशास्त्र की पांडुलिपि को सर्वप्रथम खोजा और उसका अध्ययन किया? K N Shastri, B K Thapar, R Shyam Shastri या फिर जेम्स फर्ग्यूसन। तो किसने किया है? ये कौटिल्य द्वारा जो अर्थशास्त्र की रचना की गई थी इसमें कुल पंद्रह अधिकरण, एक सौ अस्सी प्रकरण तथा छः हजार श्लोक हैं। डॉक्टर राम शास्त्री द्वारा सर्वप्रथम उन्नीस सौ उन्नीस में, यानी कि डॉक्टर श्याम शास्त्री द्वारा सन उन्नीस सौ नौ में इसका क्या किया गया था, इसका जो है प्रकाशन करवाया गया था। तो इसका correct answer option number C हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राजा को देवराज के नाम से भी जाना जाता है? कनिष्क, गौतमीपुत्र शातकर्णी, अशोक या फिर चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। तो तेरहवें का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। इनको जो है गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय थे। इनको विक्रमादित्य को देवगुप्त, देवराज, देवश्री के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि देवगुप्त, देवराज और विक्रमादित्य इनको बोला ही जाता है, आदि इनको नामों से जाना जाता है। अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भाषा में हाथी गुम्पा अभिलेख उत्कीर्ण है? प्राकृत, पाली, संस्कृत या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो चौदह का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। चौदह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि कलिंग के चेदी वंश से संबंधित शासक खारवेल के विषय में जानकारी का जो प्रमुख स्रोत है वो है हाथी गुम्पा अभिलेख, जो कि एक प्राकृत भाषा में उत्कीर्ण है। दामोदरपुर, यदि आपसे पूछ ले कि जो हाथी गुम्पा अभिलेख है वो किसकी जानकारी देता है, तो देता है खारवेल से संबंधित है।
दामोदर ताम्रपत्र लेख जो स्थानीय प्रशासन का विवरण देता है किससे संबंधित है? रामगुप्त से, समुद्रगुप्त से, कुमारगुप्त प्रथम से या फिर स्कंद गुप्त से? तो यह जो संबंधित है यह है कुमारगुप्त प्रथम से। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस किस स्मारक को दक्कन का ताजमहल कहा जाता है? यानी कि दक्कन का ताजमहल किस स्मारक को कहा जाता है? बीबी का मकबरा, मोती मस्जिद, जामा मस्जिद या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो किसको बोला जाता है? यह बोला जाता है ऑप्शन नंबर ए, बीबी का मकबरा को। और औरंगजेब ने सोलह सौ अठहत्तर ईस्वी में औरंगाबाद में अपनी पत्नी राबिया उद दौरानी के मकबरे का निर्माण कराया, इसे ही बीबी का मकबरा कहा जाता है। यदि पूछ ले कि राबिया उद दौरानी कौन थी, तो ये औरंगजेब, औरंगजेब की पत्नी थी और इन्हीं के नाम पर बीबी का मकबरा बनाया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक सुल्तान के विरुद्ध हाजी मौला ने विद्रोह किया था? इल्तुतमिश के विरुद्ध, रजिया, बलबन या फिर अलाउद्दीन। तो यह किसके विरुद्ध था? ये था अलाउद्दीन के विरुद्ध। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हाजी मौला का विद्रोह अलाउद्दीन खिलजी के समय में हुआ था और कोतवाल पद के चुनाव में अपनी उपेक्षा से वह रुष्ट था। सुल्तान जब रणथंभौर अभियान पर था, हाजी मौला ने दिल्ली में विद्रोह कर दिया, हालांकि उसके विद्रोह को दबा दिया गया था। ठीक है, निम्नलिखित में से किस राज्य को दिल्ली के सुल्तान बहलोल लोदी ने उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में अधिग्रहित कर लिया था? कश्मीर, जौनपुर, नेपाल या फिर गुजरात। किसको किया था? ये किया था गुजरात को। ऑप्शन नंबर सॉरी जौनपुर को ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है सेकंड लास्ट क्वेश्चन इस सीरीज का, निम्नलिखित में से कौन सा एक दृश्य विख्यात मामल्लपुरम स्थल पर उत्कीर्ण नहीं है? किरात के छद्मवेश में शिव, गंगा अवतरण, स्वयपदी का चीरहरण या फिर अर्जुन का तपस्या। तो कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा पल्लव शासकों द्वारा मामल्लपुरम में मंदिरों का निर्माण किया गया। यहाँ उत्कीर्णित मूर्तियों में गंगा अवतरण, किरात के छद्मवेश में शिव एवं अर्जुन की तपस्या का उल्लेखनीय है। स्वयपदी के चीरहरण का अंकन यहाँ नहीं हुआ है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। इसमें नहीं पूछा गया था, तो इनका भी है, इनका भी है और इनका भी है, लेकिन स्वयपदी का चीरहरण इसमें उल्लेख नहीं है। लास्ट क्वेश्चन इस निम्नलिखित में से सही सम्मिलित नहीं है। भीलसा, विदिशा, काव्यकुंज, कानपुर, प्रतिष्ठान, पैथण या फिर स्थावणवीश्वर, थानेश्वर। तो इसमें बताना है कि कौन करेक्ट नहीं है। कान्यकुब्ज कन्नौज का प्राचीन नाम था, यानी कि कान्यकुब्ज ये कन्नौज का प्राचीन नाम है, इसे महोदया भी कहा जाता था। अतः विकल्प बी सम्मिलित सही नहीं है, बाकी सब सम्मिलित सही है। भिलसा, विदिशा, प्रतिष्ठान, पैठण, स्थानवीश्वर या फिर थानेश्वर। लास्ट क्वेश्चन है, किसकी राज्यसभा में हेलियोडोरस एक राजदूत के रूप में था? पुष्यमित्र शुंग, भागभद्र, चंद्रगुप्त मौर्य या फिर रुद्रदामन। तो किसके दरबार में था? ये था भागभद्र के दरबार में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो ये रहे ट्वेंटी वन क्वेश्चन, आप इसमें कितना सही कर पाए हैं आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। और कैसा लगा हमारा प्रयास, जो भी लगे आपको, यदि बुरा लगे तो बुरा लिखिए, जो भी आप लिखना चाहते हैं बेझिझक आप लिख सकते हैं। और कोई सुझाव हो, सजेशन हो, टीजीटी में फॉर्म से संबंधित कोई दिक्कत हो या फिर कॉम्बिनेशन से संबंधित कोई दिक्कत हो तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। धन्यवाद।